दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel career makers में। SSC GD previous year series में आज हम बात करेंगे मैथ के चौवालीसवें पेपर की, जो लिया गया था दिनांक 30 जनवरी को 5:15 से 6:15 के बीच में। आइए देखते हैं इस पेपर में कौन से सवाल पूछे गए थे। पहला सवाल आपके सामने ये रहा। सवाल आपको कह रहा वह छोटी से छोटी संख्या जिसमें से पांच घटाने पर, ध्यान दीजिएगा, पांच घटाने पर बारह, सोलह और अठारह से विभाजित हो जाए। इसका मतलब क्या हुआ? सबसे पहले तो हमें वो संख्या निकालनी पड़ेगी जो बारह, सोलह और अठारह से विभाजित हो जाए, लेकिन वो मान आना तब चाहिए जब दी गई संख्या में से हम पांच को घटा दें, मतलब जो एलसीएम है उससे पांच ज्यादा आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, अब आप देखिए बारह, सोलह और अट्ठारह, इसका जब मैं अगर एलसीएम निकालूंगा तो एलसीएम में हमारा फोकस होता है बड़ी संख्या पर। बड़ी संख्या का मतलब हुआ दो गुणे तीन गुणे तीन, नौ दूनी अठारह। बारह बनाना है, छह आपके पास है, दो और चाहिए। सोलह बनाना है, चार आपके पास है, चार और चाहिए। यहां तक का मान अट्ठारह था, ये मान आठ है, तो आठ गुणे अट्ठारह मतलब इसका जो एलसीएम है ये एक सौ चौवालीस है। लेकिन सवाल आपसे ये कह रहा है पांच घटाने पर, मतलब जो एक सौ चौवालीस है वो पांच घटाने के बाद आ जाना चाहिए, मतलब जो संख्या आपसे पूछी जा रही है वो हो जाएगी एक सौ चौवालीस प्लस पांच, मतलब उत्तर हो जाएगा एक सौ उनचास। दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर तीन में। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है, मोहन बीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से घर से कार्यालय जाता है और एक निश्चित चाल से कार्यालय से घर लौट आता है। औसत चाल चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा है, लौटते समय उसकी चाल क्या हो? अभी तक जो सवाल आपसे पूछे जा रहे थे उसमें जाने की चाल दी जाती थी, आने की चाल दी जाती थी और औसत चाल पूछी जाती थी। यहां मामला थोड़ा सा अलग है। यहां आपको औसत चाल दे दी गई है, जाने की चाल दे दी गई है, आने की चाल नहीं दी गई। अब जब मैं औसत चाल की बात करता हूं तो इसके लिए जो फॉर्मूला हम यूज करते हैं वो है two A B upon A plus B, जिसमें से ए की वैल्यू तो आपको बीस दी गई है, बी की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। क्यों? क्योंकि इसका जो उत्तर दिया गया है वो दिया गया है चौबीस। ठीक है, अब अब यहां पर जो औसत चाल है वो चौबीस आपको दे दी गई है, ए की वैल्यू बीस आपको दी गई है, बी की वैल्यू आपको निकालनी है। पुट कर दीजिए सारी वैल्यू। देखिए अब चौबीस बराबर कितना हो जाएगा, दो गुणे बीस गुणे बी बटे बीस प्लस, ठीक है, ये पूरा मामला यहां आ जाएगा।
ये पूरा मामला यहाँ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, चौबीस गुणे बीस धन चौबीस बी बराबर बीस दूनी चालीस बी। ठीक है, चालीस में से चौबीस को घटा दीजिए, कितना हो जाएगा, सोलह बी बराबर चौबीस गुणे बीस। अब इसको काटेंगे तो चार चौके सोलह, चार पंचे बीस और चार छांग चौबीस, मतलब बी की वैल्यू हो जाएगी थर्टी किलोमीटर पर आवर। और यही आपके सवाल का जवाब है, दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर एक में। ठीक है, सवाल में थोड़ा सा जो अलग किया है वो ये किया है कि अभी तक आपको ए और बी की वैल्यू देकर के एवरेज स्पीड पूछी जाती थी, इस सवाल में एवरेज स्पीड आपको पहले से दी गई है, एक स्पीड आपको निकालनी है बी, ए आपको पहले से दिया गया है। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है, x बराबर तीन है तो seven x minus one, nine x plus five, eight x plus one का चतुर्थानुपाती। अब देखिए चतुर्थानुपाती का फॉर्मूला क्या होता है, चतुर्थानुपाती का फॉर्मूला मैंने आपको बताया है बी सी अपॉन ए, जिसमें से एक ये है, बी ये है और सी। अब चूंकि सभी में x है तो x को हल करने के लिए उसने आपको क्या दे दिया है, थ्री। मतलब सवाल तो वही है, ठीक है, लेकिन सवाल को थोड़ा सा लेंदी किया गया है। पहले आपको वैल्यू निकालनी है, फिर आपको चतुर्थानुपाती निकालना। अब यहां देखिए आप, यहां अगर मैं x की वैल्यू को पुट करूंगा तो ये हो जाएगा seven into three minus one, मतलब इक्कीस माइनस एक बराबर कितना है बीस, और ये किसकी वैल्यू है एक, ठीक है। फिर आपको देखिए नाइन एक्स प्लस फाइव है, nine into three plus five मतलब सत्ताईस प्लस पाँच बराबर कितना हो जाएगा बत्तीस, ये किसकी वैल्यू है बी की। फिर तीसरा है आपको eight x plus one, eight into three plus one, आठ तिरिक चौबीस, चौबीस और प्लस पाँच मतलब ये कितना हो जाएगा उनतीस, और ये किसकी वैल्यू है सी की। अब आप सिंपली फार्मूले में तीनों की वैल्यू पुट कर दीजिए। देखिए बी की वैल्यू कितनी है बत्तीस गुणे उनतीस, एक्स बराबर तीन है, आठ तिरिक चौबीस, एट एक्स प्लस वन है यार, प्लस वन है, वही तो मैं सोचूं कि ये कट क्यों नहीं रहा है, बराबर कितना हो जाएगा पच्चीस। अब आप पुट कर दीजिए बत्तीस गुणे पच्चीस और बटे कितना है बीस, पचम पच्चीस, पाँच चौके बीस, चार अठे बत्तीस, आठ पंचे चालीस, मतलब इसका चतुर्थानुपाती हो जाएगा चालीस। दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर एक। ठीक है, सवाल में कुछ भी नहीं है, केवल सवाल को इसने थोड़ा सा टेढ़ा कर दिया है, टेढ़ा कर दिया मतलब थोड़ा सा कैलकुलेटिव बना दिया। अभी तक जो सवाल आपसे पूछा जाता था उसमें वैल्यू क्लियर कट लिखी रहती थी, इसमें वैल्यू उसने अलजेब्रिक फॉर्म में दे दी है, लेकिन उसको भी हल करने के लिए उसने x की वैल्यू दी। यही सवाल अगर आपसे सीधा सीधा पूछ लिया जाता जहां पर x की वैल्यू न दी गई होती, मतलब x के फॉर्म में ही सवाल होता और x के फॉर्म में ही आंसर होता, तो ये सवाल अलजेब्रा में पहुंच जाता। SSC GD के अलावा जो लोग CHSL और सीजीएल वगैरह की तैयारी कर रहे हैं वो इसके लिए तैयार रहे, क्योंकि वहां अलजेब्रा आपके सिलेबस का हिस्सा है, GD में वो हिस्सा नहीं है। बात कर लेते हैं अगले सवाल की। एक बेलन की ऊंचाई को अपरिवर्तित रखते हो, मतलब ऊंचाई अपरिवर्तित है, त्रिज्या को 20% बढ़ा दिया जाता है तो बेलन के आयतन में कितने प्रतिशत की वृद्धि होती है? ठीक है, आयतन, आयतन किसका? बेलन का। तो पहली बात तो आप आयतन के बारे में आप जान लो कि बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, जहां पर आर क्या है? आर आपकी त्रिज्या है और एच क्या है? एच आपकी ऊंचाई है। आर क्या है आपकी? आर आपकी त्रिज्या है और एच क्या है आपकी ऊंचाई। लेकिन ऊंचाई के साथ उसने कोई छेड़छाड़ नहीं की है, जो भी चेंज हो रहा है वो हो कहां पे रहा है? त्रिज्या में। और त्रिज्या में जो चेंज हो रहा है वो कितने का हो रहा है? 20% का। और 20% क्या हो रहा है? बढ़ाया जा रहा है। तो जब कभी भी वृद्धि और कमी प्रतिशत दे करके वृद्धि और कमी प्रतिशत पूछा जाता है तो वहां पर मैंने आप लोगों को फॉर्मूला बताया था A plus B plus A B upon hundred, लेकिन ये पूरा का पूरा किसमें होना चाहिए? परसेंटेज में। अब यहां पर अगर आप देखें तो ए और बी दोनों की ही वैल्यू कितनी है? 20%। दोनों की ही वैल्यू कितनी है? 20%। क्यों? क्योंकि हम त्रिज्या को ही बढ़ा, और त्रिज्या को मैं दो बार क्यों बढ़ा रहा हूं? क्योंकि आर किसमें दिया गया है? स्क्वायर में दिया गया। अब यहां देखिए आप, इसी की वैल्यू आप यहां पेस्ट कर दीजिए, 20 प्लस 20 प्लस 20 गुणे 20 और बटे कितना? 100, 1 2 1 2, 20 20 40, और यहां से कितना बचा है? 4, मतलब उत्तर हो जाएगा 44% दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर 2 में। ठीक है, अब इस सवाल को करने के लिए आपको, आपको ऐसा लगता है क्या कि ये सवाल मेंसुरेशन का है? वास्तव में मेंसुरेशन के फॉर्म में दिया गया है, लेकिन सवाल किसका है? सवाल ये मूल रूप से परसेंटेज का है। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले सवाल की। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है? मोहन 1500 मीटर परिधि वाले वृत्ताकार, त्रिज्या नहीं परिधि, मतलब परिधि ही आपको दे दी गई है। मोहन की चाल 75 मीटर पर मिनट है, तो मोहन द्वारा एक चक्कर पूरा करने में कितना सिंपल सा सवाल है। उत्तर कितना है? 20 मिनट। क्यों? क्योंकि समय बराबर क्या होता है? समय बराबर होता है दूरी और बटे चाल। सारे, बहुत सारे सवाल आपके ऐसे हैं जिन सवालों में आपको कलम चलाने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। और ये कितना दिया गया है? 75। अब यहाँ एक ध्यान दीजिएगा, पगला मत जाइएगा, कारण यह है कि मिनट में ही दिया गया है और मिनट में ही आपसे आंसर पूछा गया है, तो मीटर को मिनट को सेकंड में बदलने की कोई आवश्यकता नहीं है। हाँ, अगर हमसे ये आंसर सेकंड में पूछा गया होता तो फिर हम इसको काहे में बदलते? सेकंड में कन्वर्ट करते। लेकिन चाल भी आपको उसी में दी गई है, अब 75 दूनी डेढ़ सौ बीस बचेगा। यही आपके सवाल का जवाब है। सवाल को पढ़ते पढ़ते आप कैलकुलेट कर सकते थे, क्योंकि डाटा भी कुछ इस तरह का है, 75 दूनी डेढ़ सौ, तो मुझे लगता है कि हर बच्चे को पता रहता है। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है? अगला सवाल हमसे कह रहा है एक कार्य को ए और बी मिलकर के 12 दिनों में, बी और सी मिलकर के 15 दिनों में, सी और ए मिलकर 20 दिनों में पूरा करते हैं।
ए बी सी एक साथ कार्य करते हैं तो उस कार्य को पूरा करने के लिए कितने दिनों की आवश्यकता होगी। टाइम एंड वर्क का ये सवाल चौवालीस पेपरों में से, अभी हम चौवालीसवां पेपर डिस्कस कर रहे हैं, कम से कम तीस पेपरों में आया और तीसों दिन मैंने आपको समझाया। यहां पर पूरा जो मामला है वो है क्या, देखिए ए बी है बारह, बी सी कितने दिनों में कर रहा है पंद्रह, और सी ए कितने दिनों में कर रहा है बीस। अब यहां आप देखिए ए प्लस बी पहला है, फिर बी प्लस सी दूसरा है और फिर सी प्लस ए तीसरा है। अगर मैं इनको जोड़ूंगा तो जो मुझे मिलेगा वो मिलेगा two A B C. A भी दो बार आ रहा है, बी भी दो बार आ रहा है, सी भी दो बार आ रहा है, ठीक है। तो इसकी जब क्षमता आप निकालोगे तो ये मिलेगा टू ए बी सी, लेकिन आपसे सवाल में जो पूछा गया है वो पूछा ए बी सी, केवल इतना सा आपको देखना है। अब ये तो आपको टाइम दिया गया है, तो बारह, पंद्रह और बीस का जो एलसीएम है, अभी तक तो इसका एलसीएम शायद आप लोगों को रट भी गया होगा क्योंकि ये आपसे बहुत ज्यादा बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो साठ में बारह का भाग दिया तो इसकी इफिशियंसी पाँच, इसकी इफिशियंसी चार और इसकी इफिशियंसी तीन। तो अगर मैं इन तीनों को जोड़ूंगा तो ये जो टू ए बी सी है ये कितनी आ जाएगी बारह, और अगर टू ए बी सी की वैल्यू बारह है मतलब ए बी सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी बारह बटे दो बराबर कितनी हो जाएगी छः, मतलब ए बी सी की क्षमता छः है, काम साठ है तो कितने दिनों में होगा साठ बटे छः, मतलब उत्तर हो जाएगा दस दिन। दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर चार में। देखिए कितना खूबसूरत डाटा दिया हुआ था, तुरंत ही कट गया। यहां सवाल में थोड़ी सी दिक्कत तब आती है जब टू ए बी सी की वैल्यू कोई ऑड नंबर आ जाए। अगर विषम संख्या आएगी फिर सवाल को कैलकुलेट करना पड़ेगा तो आपका उत्तर दशमलव में चला जाएगा। बात कर लेते हैं अगले सवाल की। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, समान क्षमता वाले दो पात्रों में दूध और पानी का अनुपात तीन अनुपात चार है और तीन अनुपात एक है। मतलब एक पात्र में दूध और पानी तीन अनुपात चार है, दूसरे पात्र में तीन अनुपात एक है। ध्यान रखिएगा दोनों की क्षमता समान है, लेकिन हमें क्षमता समान दिख नहीं रही है। पहले वाले में हमें टोटल अगर दूध तीन है पानी चार है मतलब सात लीटर है, दूसरे वाले में दूध तीन है पानी एक है मतलब चार लीटर है। और सवाल क्या बोल रहा है, समान क्षमता। अगर ये समान नहीं है तो हमें समान करना है। फिर क्या बोल रहा है, दोनों पात्रों को एक ऐसे पात्र में खाली कर दिया जाता है जिसमें पूरे मिश्रण को समाहित करने की क्षमता है, तो बड़े पात्र में दूध और पानी का अनुपात, केवल एक ही शब्द है और वो है समान क्षमता। क्षमता दोनों की समान है मतलब टोटल क्वांटिटी दोनों की समान होनी चाहिए। अब यहां आप देखिए, देखिए अगर मैं दूध की बात करूं और अगर मैं पानी की बात करूं तो पहले वाले पात्र में रेशियो क्या है तीन और चार का, दूसरे वाले में कितना है तीन और एक का, ठीक है। यहां देखिए इसका टोटल कितना है, ये टोटल कितना है तीन और चार सात, और ये टोटल कितना है चार। अब ये बोल तो रहा है समान क्षमता, लेकिन क्षमता तो मुझे अलग अलग दिख रही है। क्षमता अलग अलग है तो उसे बराबर कीजिए, क्योंकि सवाल में उसने समान क्षमता बोल दिया है। अब इन दोनों को बराबर करना है तो यहाँ कितने का गुणा, नीचे वाले का गुणा ऊपर वाले में, ऊपर वाले का गुणा नीचे वाले में। अब ये कितना हो जाएगा, चार तिहाई बारह, चार चौके सोलह, सात त्रिक इक्कीस, सात कम सात, इसको आप जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा तैतीस, इसको जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा तेईस, और यही आपके सवाल का जवाब है, दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर तीन में। ठीक है, मिश्रण के इस तरह के सवाल और इससे भी बेहतर सवाल आप पिछले पेपरों में कर चुके हो। बात कर लेते हैं अगले सवाल की। एक आदमी अपनी आय का सतासी प्रतिशत खर्च करता है, आय में अट्ठारह की वृद्धि, व्यय में सत्रह की वृद्धि, इसके बाद उसके बचत की वृद्धि दशमलव के दो स्थान तक विचार करें। यहाँ जब भी सवाल में दशमलव के दो स्थान तक आ जाए, मतलब आप समझ लीजिए कि मामले में कैलकुलेशन तो तगड़ा होने वाला है। ठीक है, अब इस सवाल के लिए मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी मामला प्रतिशत या अनुपात में देकर के प्रतिशत और अनुपात में ही पूछा जाता है तो डाटा का इस्तेमाल करते ही नहीं है और डाटा यहाँ पर दिया भी नहीं है। तो यहाँ पर आपको जो समझना है वो है आय बराबर होता है व्यय प्लस बचत। आय बराबर होता है व्यय प्लस बचत। अब आय हमेशा कितनी रहती है? सौ। यहां पर सत्तासी खर्च दिया गया है तो व्यय कितना है? सत्तासी। बचत कितनी है? बचत कितनी हो जाएगी? जब सौ में से सत्तासी खर्चा कर दिया तो बचत कितनी हो गई? अब यहां पर देखिए आय में अट्ठारह की वृद्धि, आय में वृद्धि कितने की हो रही है? अट्ठारह की। ठीक है, अपने व्यय में सत्रह की वृद्धि, व्यय में कितने की वृद्धि हो रही है? सत्रह की। इसकी वैल्यू आपको निकालनी है तो इसको एक्स कर लीजिए। अब देखिए अगर मैं इस पूरे को हल करूं तो ये कितना हो जाएगा? अट्ठारह सौ, और ये कितना हो जाएगा? सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस की नौ हासिल आई ग्यारह, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस और ग्यारह एक सौ सैंतालीस। देखिए सत्रह का पहाड़ा बीस तक का जो टेबल है वो आपको याद होना ही चाहिए। बराबर कितना है प्लस कितना है तेरह। अब इसका x की वैल्यू आपको निकालनी है तो तेरह एक्स बराबर हो जाएगा अट्ठारह सौ माइनस चौदह सौ उन्यासी। इसको अगर मैं पंद्रह सौ मान लूँ तो ये हो गया अट्ठारह सौ में से पंद्रह सौ गया तीन सौ उन्यासी को पूरा बनाने के लिए जरूरत है। ठीक है, तो तेरह एक्स बराबर तीन सौ इक्कीस, मतलब x की जो वैल्यू है वो हो जाएगी तीन सौ इक्कीस बटे तेरह। अब आप इसको भाग दे लीजिए, देखिए कितनी बार जाएगा ये, तेरह दूनी छब्बीस, छह बचेगा, छह बचेगा इकसठ, तेरह पचे पैंसठ, चार बार तो नहीं जा रहा, तेरह चौके बावन। इतना हल करने के बाद आप देख लीजिए कि चौबीस दशमलव वाला कोई फॉर्मेट है क्या, ये आपका उत्तर हो जाएगा। इसको आप आगे भी हल करेंगे, तेरह चौके बावन, आ कितना रहा था इकसठ, मतलब नौ बचेगा, नब्बे हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा तो तेरह छंग अठहत्तर, ठीक है, फिर बारह बचेगा, तेरह नहीं है एक सौ सत्रह। अगर आप पूरा भी लगाओगे तो उत्तर कितना आ जाएगा चौबीस दशमलव छह नौ, यही आपको दिया गया था। वैसे मेरी सलाह ये है कि चूंकि ऑप्शन में चौबीस वाला और कोई आंसर में नहीं है तो आपको छह नौ निकालने की आवश्यकता भी नहीं है, आप सवाल को सीधे सीधे चौबीस लगाने के बाद टिक कर सकते हैं। बात कर लेते हैं अगले सवाल।
किसी कक्षा में साठ छात्रों द्वारा एक विषय में प्राप्त, मतलब सभी के द्वारा औसत अंक कितने हैं? बयासी। उस विषय में लड़कों और लड़कियों के औसत अंक पचहत्तर और पचासी है। कक्षा में लड़कों की संख्या कितनी है? प्योरली सवाल किसका है? एलिगेशन। ठीक है, अब यहां पर देखिए टोटल छात्रों की संख्या कितनी दी गई है? साठ, जिसमें जो लड़के हैं, लड़के हैं तो लड़कों का औसत अंक कितना है? पचहत्तर। वैसे भी लड़के कम ही पढ़ते हैं, इसलिए उनके औसत तो कम होने भी चाहिए। लड़कियों के कितने हैं? पचासी। और इनको मिला देने के बाद जो पूरे बच्चे हैं वो कितने हैं? इनका औसत बयासी। अब देखिए बड़े वाले में से छोटे वाले को घटाना, पचासी में से बयासी घटा दिया तीन, बयासी में से पचहत्तर घटा दिया सात, मतलब रेशियो है तीन अनुपात सात का। और ये मिलाकर के जो बच्चे हैं वो हैं कितने? साठ। मतलब दस की वैल्यू कितनी है? साठ। इसका मतलब एक की वैल्यू कितनी है? छह। आपसे पूछा क्या है? लड़के। लड़के हैं कितने? तीन। मतलब तीन की वैल्यू हो जाएगी तीन गुणे छह बराबर आंसर हो जाएगा अट्ठारह। दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर तीन में। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है? ए और बी तीन सौ तीस रुपए के लिए कार्य करना प्रारंभ करते हैं, मतलब उनकी मजदूरी दे दी गई है तीन सौ तीस रुपए। ए इसे ग्यारह दिनों में करता है, बी इसे बाईस दिनों में करता है। ठीक है, सी की सहायता से वो इसे छह दिनों में करते हैं। सी को उसको काम के लिए कितना भुगतान किया जाएगा? यहां आप एक बात समझ लीजिए, मजदूरी का बंटवारा या तो किए गए काम पर, अगर काम अलग अलग है तो, मतलब तीनों ने काम साथ में शुरू किया, एक पहले चला गया, फिर उसके बाद दूसरा चला गया, फिर तीसरा चला गया, ठीक है, या तो पहले से एक ने काम शुरू किया, कुछ दिन बाद बी आया, कुछ दिन बाद सी आया, तो यहां पर बंटवारा काम के आधार पर होता है। लेकिन अगर साथ में ही काम शुरू किया गया है और साथ में ही काम खत्म हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में मजदूरी का बंटवारा क्षमता के अनुपात, इसके अनुपात में होता है, क्षमता के। अब देखिए ए इस काम को कितने दिनों में कर रहा है? ग्यारह दिनों। बी इसे कितने दिनों में कर रहा है? बाईस दिनों में। सी की सहायता से, मतलब ए और बी सी की सहायता से उसे कर रहे हैं कितने दिनों में? छह दिनों में। ठीक है, अब आप देखिए इसका अगर आप निकालोगे ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह छक्के छाछठ, मतलब इसकी जो वर्क आ जाएगा टोटल वो कितना आ जाएगा? छाछठ। मतलब इसकी इफिशियंसी कितनी है? छह, इसकी इफिशियंसी कितनी है? तीन, और इसकी इफिशियंसी कितनी है? ग्यारह। छाछठ में ग्यारह का भाग दिया छह, छाछठ में बाईस का भाग दिया तीन, छाछठ में ग्यारह का, छह का भाग दिया कितना आ गया? ग्यारह। अब सी का आपसे पूछा हुआ तो यहां आप देखिए ग्यारह काम में से छह इसने किया, तीन इसने किया, मतलब छह और तीन नौ, तो ए और बी ने किया, मतलब सी ने केवल कितना काम किया है? दो। अब यहाँ कार्य तो दिया नहीं है, तो मजदूरी का बंटवारा किसके आधार पे होगा? मजदूरी का जो बंटवारा होगा वो क्षमता के आधार पे होगा, और क्षमता है कितनी? छह प्लस तीन प्लस ग्यारह, कितना हो गया ये? इसके बराबर ये कितना मिल रहा है? तीन सौ तीस। छह तीन नौ ग्यारह और नौ बीस, बीस बराबर हो रहा है तीन सौ तीस। आपसे वैल्यू किसकी पूछी गई है? सी की, और सी की क्षमता कितनी है? ओ सॉरी, ग्यारह क्यों ले लिया, ग्यारह तो टोटल है, ग्यारह तो टोटल है, मतलब छः प्लस तीन प्लस दो बराबर कितना है तीन सौ तीस, मतलब ग्यारह की वैल्यू है तीन सौ तीस। आपसे सी का मान पूछ रहा है, सी की क्षमता है दो, मतलब तीन सौ तीस बटे ग्यारह गुणे दो, काट देंगे तीस और तीस दूनी उत्तर कितना हो जाएगा साठ रुपए, और ये दिया हुआ है आपको ऑप्शन नंबर एक। क्या ध्यान दीजिएगा, अलग से इसको जोड़ने की आवश्यकता नहीं थी, तीनों के मिलाकर के क्षमता थी ग्यारह, और ग्यारह की क्षमता के बदले में पैसे मिल रहे हैं तीन सौ तीस, मतलब एक क्षमता का तीस तो दो क्षमता का साठ। चाहते तो आप सवाल को अपने मेंटल कैलकुलेशन से भी कर सकते थे। ठीक है, बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे बोल रहा है, दो वर्षों में चार प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से चार प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से बीस हजार रुपए पर चक्रवृद्धि ब्याज दशमलव स्थानों तक पूर्णांकित, जबकि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से चक्रवृद्धि हो। दो वर्ष अर्धवार्षिक, मामला कहाँ चला गया चार वर्षों। क्या होता है जब मामला अर्धवार्षिक का होता है तो दर आधी, समय दो गुना। ठीक है, अब यहां पर जो सबसे बड़ी जो हमारे लिए समस्या हो गई वो अर्धवार्षिक हो गई, क्योंकि दो साल तो कोई इशू था ही नहीं, और अर्धवार्षिक होने के कारण दर भी हमारी कम हो गई। अब जो दर आएगी वो कितनी आएगी, चार बटे दो, मतलब कितनी आएगी दो प्रतिशत। जो समय आएगा ये कितना आएगा, दो गुणे दो, मतलब कितना हो जाएगा चार। ठीक है, निकालना क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज। यहां मैंने आप लोगों को बताया था कि जब मामला दो वर्ष का होता है, कई इसमें मैं आपको बता चुका हूं, तब मामला होता है दो एक का। जब मामला तीन वर्ष का होता है तो ये तीन और एक तो रहेगा ही, दो और एक तीन, तीन तीन एक। जब मामला चार वर्ष का होता है तो चार वर्ष में क्या होता है, चार रहेगा ही, एक रहेगा ही, तीन तीन छह, तीन और एक चार, चार छह चार एक। पांच वर्ष का भी लिख लीजिए, क्या पता पूछ ही ले, कभी एक में आ भी गया था। तो ये पांच और ये एक, छह चार दस, छह चार दस, चार एक, ये मामला है। ये ब्याज का, मूलधन का ब्याज, फिर इसका ब्याज ये, इसका ब्याज ये, इसका ब्याज ये, इसका ब्याज ये। ठीक है, अब देखिए मूलधन आपका है कितना, बीस हजार, दर कितनी दी गई है दो प्रतिशत, मामला कितने का है चार वर्ष का। चार वर्ष की कहानी अभी मैंने आपको बताई, चार छह चार, ये पूरी कहानी है। ठीक है, अब आपको बीस हजार रुपए का दो परसेंट निकालना है, फिर जो आएगा उसका दो परसेंट निकालना, फिर जो आएगा उसका दो परसेंट निकालना, और फिर जो आएगा उसका दो परसेंट निकालना है। अब यहां पर एक बात और उसने दे दी है, दशमलव के दो स्थानों तक पूर्णांकित, मतलब शायद हमें यहां पर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब आप देखिए इसका एक परसेंट कितना होगा दो सौ, तो दो परसेंट कितना हो जाएगा चार सौ। ठीक है, अब चार सौ का दो परसेंट, एक परसेंट कितना हो जाएगा चार, दो जीरो हटा दीजिए तो चार दूनी, ठीक है, अब आठ का दो परसेंट तो एक परसेंट कितना होगा, पॉइंट जीरो एट, या आठ का दो परसेंट तो आठ दूनी सोलह परसेंट का मामला है तो पॉइंट वन सिक्स। यहां पर मैं आपको इसलिए नहीं बोलूंगा, सोलह दूनी बत्तीस, यहां पर चार जीरो, और आपसे जो पूछा गया है वो कितने तक पूछा गया है, दो स्थानों तक पूर्णांकित। कितने स्थानों तक, दो, तो यहां तो चार जीरो है, इसको आप नेग्लेक्ट कर सकते हो। अब आप इनको जोड़ लो, कितना है ये, चार सौ चौके सोलह सौ, आठ छंग इसका भी गुणा होगा, छह अठे अड़तालीस, सोलह चौके चौसठ, लेकिन दशमलव छह चार, इसको आप जोड़ेंगे तो आ जाएगा सोलह सौ अड़तालीस दशमलव छह चार। यही आपके सवाल का जवाब है, दिया हुआ है आपको ऑप्शन नंबर चार में। ठीक है, इस सवाल को लगाने के और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, लेकिन मैं आपको सलाह दूंगा जब कभी भी मामला ऐसा हो जिसमें या तो दर थोड़ा सा टेढ़ी हो, मतलब छोटी दर हो गई, ठीक है, पंद्रह परसेंट, पैंतीस परसेंट, दो परसेंट, एक परसेंट, तीन परसेंट, छह परसेंट, जब कभी भी मामला ऐसा आए और या तो फिर मामला तीन साल से आगे का चला जाए, तो हमेशा ही आप याद रखिएगा, चाहे मिश्र धन पूछे चाहे ब्याज पूछे, तरीका आपको यही इस्तेमाल करना है, क्योंकि यही एकमात्र ऐसा तरीका है जिससे आप तुरंत उत्तर तक पहुंच सकते हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए। बात करते हैं अगले सवाल की। अब यह सवाल आपको क्या कह रहा है, उस घन का आयतन क्या होगा जिसके सबसे लंबे विकर्ण का मान इलेवन रूट थ्री। घन का विकर्ण इलेवन रूट थ्री, कितना शानदार डाटा है, देख के उत्तर पता लग रहा है कि उत्तर कितना हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा वन थ्री थ्री वन। ठीक है, क्यों? देखिए घन का जो सबसे लंबा विकर्ण होता है वो होता है ए रूट थ्री और जो आयतन है वो होता है ए क्यूब। अब देखिए विकर्ण की वैल्यू ए रूट थ्री की जो वैल्यू है वो दी गई है इलेवन रूट थ्री, ये और ये कैंसिल, मतलब ए का मान कितना हो जाएगा ग्यारह। अब आपसे पूछा क्या जा रहा है, इसका आयतन पूछा जा रहा है, तो आयतन कितना होता है ए क्यूब, और ए क्यूब का मतलब हो गया इलेवन क्यूब, उत्तर कितना एक हजार तीन सौ इकतीस दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर वन में। ठीक है, बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है, नीता के वेतन में पहले तेरह प्रतिशत की वृद्धि की गई, फिर तेरह प्रतिशत की कमी की गई, कितना परिवर्तन होगा, कमी आएगी और कितने की आएगी, सॉरी सोलह दशमलव नौ लिखा है, ये, ये आएगी। क्या बताया था मैंने, दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान है, एक को एक्स प्रतिशत लाभ पर एक को एक्स प्रतिशत हानि पर बेचा जाता है, तो हमेशा हानि होती है और वो हानि होती है एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड की। दूसरा, यहां भी मैंने आपको बताया था कि अगर कमी और वृद्धि बराबर दी गई है तो हमेशा ही हानि होगी। क्यों? देखिए फॉर्मूला क्या है आपका, फॉर्मूला है A plus B plus A B upon hundred, ये परसेंट का मामला है। अब यहां देखिए आप, ये कितना है तेरह और ये कितना है ऋण तेरह, और धन और ऋण का गुणा होगा तो ऋण तेरह, तेरह गुणे तेरह बटे कितना सौ।
कैंसिल। अब बचा कितना है? तेरह तेरह एक सौ उनहत्तर, और बटे सौ है मतलब एक दशमलव छह नौ, माइनस है मतलब क्या हो जाएगी? कमी हो जाएगी। ठीक है, तो जब कभी भी इस तरह का मामला आता है तो आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, दोनों का गुणा कर दीजिए, बटे सौ कर दीजिए। और अगर मान लीजिए ऐसा होता है एक वृद्धि और एक कमी हो, और ऐसा भी अगर होता है कि प्रतिशत अलग-अलग दिए गए हैं, तो ये फार्मूला तो आपके पास है ही। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले सवाल की। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? दस, पंद्रह और बीस प्रतिशत की तीन क्रमिक छूट के समतुल्य एकल छूट क्या होगी? मामला किसमें दिया गया है? प्रतिशत। यहां पर आपके पास अब दो तरीके हो सकते हैं। एक तरीका मैंने आप लोगों को बताया था कि पहले मैं दो को इकट्ठा कर लेता हूं। देखिए दस प्रतिशत है, बीस प्रतिशत है, सॉरी पंद्रह प्रतिशत है और कितना है? बीस प्रतिशत है। सबसे पहले हम इन्हीं दोनों को निकाल लेते हैं। क्यों? क्योंकि इन दोनों में जीरो है। तो देखिए कितना हो जाएगा, दस प्लस बीस माइनस दस गुणे बीस बटे एक दो एक दो, ठीक है, बीस दस तीस, तीस माइनस दो मतलब ये कितना हो जाएगा। अब एक परसेंट आपका अट्ठाईस है और दूसरा परसेंट आपका कितना है, दूसरा आपका कितना है, पंद्रह है। अब इन दोनों का निकाल लीजिए तो अट्ठाईस प्लस पंद्रह माइनस अट्ठाईस गुणे पंद्रह सौ, ठीक है। अब अगर मैं इसको हल करूंगा तो अट्ठाईस पांच तैतीस और दस तैतालीस माइनस पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस बारह, पंद्रह दूनी तीस और बारह बयालीस, दो में है दशमलव दो, तैतालीस में से पांच जाएगा कितना बचेगा अड़तीस, और दशमलव दो है इसलिए अड़तीस दशमलव आठ। ये आपके सवाल का जवाब हो जाएगा। दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर वन। एक तरीका तो ये था। दूसरा तरीका यह कि हम पूरी वैल्यू को सौ मान लें। अब दस की कमी मतलब मामला कितने का है, नब्बे का। फिर पंद्रह की कमी मतलब मामला कितने का है, पचासी का। फिर बीस की कमी मतलब मामला कितने का है, अस्सी। ठीक है, अब देखिए सौ से सौ कैंसिल, बीस चौके अस्सी, बीस पंजे ये कितना, सत्रह, जीरो से जीरो कैंसिल। ठीक है, सत्रह चौके अड़सठ, अड़सठ में नौ का गुणा करेंगे तो नौ अठे बहत्तर, नौ छक्का चौवन, चौवन और सात इकसठ दशमलव दो। अब यहां देखिए सौ का सामान इकसठ दशमलव दो में मिला तो छूट कितनी मिली, सौ माइनस इकसठ दशमलव दो, सौ में से बासठ घटाओगे अड़तीस, दो को पूरा करने के लिए अड़तीस आठ। ठीक है, ये दो तरीके हैं। लेकिन मैं बार बार आपको बोल रहा हूं, जब कभी भी मामला रुपए में देके रुपए में पूछा जाए तो आप इस तरीके को इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि वहां पे आपको सौ नहीं मानना, यहां वैल्यू आपको दी गई होगी। लेकिन अगर मामला प्रतिशत में देकर के प्रतिशत में पूछा जा रहा है तो सवाल लगाने के लिए आपको जो टाइम सेविंग टेक्निक है वो ये रहेगी। यहाँ पर आप पहले दो ऐसी प्रतिशतों को ले लीजिए जिसमें जीरो दिया हुआ है, उत्तर आपके सामने आ जाएगा। एक बार इसको निकाल लीजिए, फिर इसको और बचे हुए को फिर एक साथ ले लीजिए। दो बार आपको करना पड़ेगा, बस केवल यही है। लेकिन यहाँ पर आपको डायरेक्ट छूट निकल रही है और यहाँ पर आपको मूल्य निकल रहा है, फिर सौ में से आपको इसको घटाएंगे तब आपको छूट मिलेगी। ठीक है, बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे कह रहा है लक्ष्मण अपने माल पर क्रय मूल्य से साठ प्रतिशत अधिक अंकित करता है और बीस प्रतिशत की छूट दे देता है, उसका लाभ या हानि प्रतिशत। अब देखिए साठ प्रतिशत अधिक मतलब साठ प्रतिशत की वृद्धि और बीस प्रतिशत की छूट मतलब बीस प्रतिशत की कमी। फिर वही सवाल है ए प्लस बी और ए बी माइनस। अब यहां देखिए सवाल का फॉर्मूला तो वही है, A plus B plus A B upon hundred. ठीक है, अब देखिए साठ की वृद्धि है, बीस की कमी है, ये प्लस है ये माइनस है तो ये भी माइनस हो जाएगा। तो साठ गुणे बीस बटे कितना सौ, एक दो एक दो, यहां से कितना बचेगा चालीस, और चालीस माइनस छह दूनी बारह, उत्तर कितना हो जाएगा अट्ठाईस प्रतिशत धन में है, तो क्या बोलेगा लाभ हो गया। अगर ऋण में आ जाता तो उत्तर किस में आ जाता हानि में, उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, कुछ भी नहीं है सवाल में। ठीक है, बात करते हैं अगले सवाल की। एक दुकानदार अपने सामान पर क्रय मूल्य से बारह प्रतिशत अधिक मूल्य करता है और बारह प्रतिशत की छूट दे देता है। फिर से वही मामला, यहां मैंने आपको क्या बताया, कुछ करने की जरूरत ही नहीं क्योंकि दोनों का डाटा सेम है। बारह बारह हम एक सौ चौवालीस, एक दशमलव चार चार प्रतिशत की हानि होगी। अभी अभी एक सवाल हमने यही सेम सवाल किया है। ठीक है, क्या हो जाएगा यही बारह माइनस बारह माइनस बारह गुणे बारह बटे कितना सौ, इससे ये कैंसिल, बारह बारह एक सौ चौवालीस, सौ लगा हुआ दशमलव माइनस है, इसलिए हम क्या बोल देंगे एक दशमलव चार चार प्रतिशत की क्या हो जाएगी उसको। देखिए अगर मूल रूप से देखा जाए प्रतिशत में लाभ हानि और परसेंटेज हम टॉपिक्स तो अलग अलग बोल देते हैं, लेकिन वृद्धि का मतलब होता है लाभ और कमी का मतलब होता है हानि। वास्तव में चीजें एक हैं, डील करने का तरीका भी वही है। बात करते हैं अगले सवाल की। दो वस्तुओं में से प्रत्येक को नौ हजार नौ सौ रुपए में बेचा गया, एक को दस प्रतिशत की हानि पर बेचा गया, दूसरी को दस प्रतिशत के लाभ पर बेचा गया। पूरे लेन देन में शुद्ध लाभ या हानि ज्ञात कीजिए। देखिए प्रत्येक को नौ हजार नौ सौ रुपए में बेचा गया। अब इस सवाल को भी मैं आपको दो तरीके से बता दूं। देखिए पहला तरीका क्या है, पहला तरीका यह है दस प्रतिशत की हानि। हानि दस प्रतिशत का मतलब कितना होता है, दस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटे दस। बेचा गया मतलब यहां पर एक बात आपको ध्यान रखनी है, विक्रय मूल्य क्या है, विक्रय मूल्य समान।
विक्रय मूल्य क्या है? समान है। अब यहाँ देखिए दस प्रतिशत की हानि, मतलब ये, ये अगर मैं सीपी ले लूं और अगर मैं एसपी ले लूं तो दस का सामान उसने कितने में बेच दिया है? नौ में। हानि कितने की हो गई है? ठीक है। फिर आपको बोला दस के लाभ पर, मतलब दस का सामान उसने कितने में बेच दिया है? ग्यारह में, मतलब यहां पर लाभ कितने का हो गया है? ठीक है। अब यहां पर आप देखिए, यहां पर आप देखिए, इन दोनों को हमें क्या करना पड़ेगा? बराबर, चूंकि विक्रय मूल्य समान है तो यहां कितने का गुणा करेंगे? ग्यारह का। यहां कितने का गुणा करेंगे? नौ का। तो ग्यारह का गुणा यहां भी होगा, ग्यारह का गुणा यहां भी होगा, मतलब ये कितना है? माइनस ग्यारह। नौ का गुणा यहां भी होगा तो ये कितना है? प्लस नौ, मतलब वैल्यू कितनी आएगी? ऋण दो। ठीक है। और ये जो विक्रय मूल्य है ये कितना है? निन्यानबे, और निन्यानबे की वैल्यू दिया है निन्यानबे सौ, मतलब एक की वैल्यू कितनी है? सौ, तो दो की वैल्यू कितनी हो जाएगी? दो सौ। यही आपके सवाल का जवाब है। उत्तर दिया होगा आपको ऑप्शन नंबर, ठीक है। यह मेरे हिसाब से बेस्ट वे है, ठीक है, क्योंकि यहां पर आपको कैलकुलेशन थोड़ा सा कम करना है। यहां एक बात जरूर ध्यान रखिएगा, ग्यारह का गुणा यहां होगा तो ग्यारह का गुणा यहां भी होगा और यही ग्यारह का गुणा इसमें भी होगा। नौ का गुणा यहां होगा तो नौ का गुणा यहां भी होगा और यही नौ का गुणा यहां भी होगा। आप इसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, उसका कारण यह है कि आपको सीपी से लेना देना नहीं है, आपको मतलब किससे है? लाभ और हानि से, ठीक है। अब दूसरा तरीका जो इसका हो सकता था, चूंकि ये हो इसलिए सकता है क्योंकि लाभ भी दस प्रतिशत है और हानि भी दस प्रतिशत है, तो होगी क्या उसको? उसको होगी हानि, और कितने की होगी? दस गुणे दस बटे सौ, एक दो एक दो, मतलब हानि कितने की होगी? एक प्रतिशत की हानि। तो एक प्रतिशत की अगर हानि हुई तो सीपी को हम कितना लेते हैं? सौ परसेंट। हानि कितने की हो रही है? एक परसेंट की, मतलब जो एसपी है वो कितना हो जाएगा? निन्यानवे परसेंट। और इस निन्यानवे परसेंट की जो वैल्यू है वो कितनी दी गई है? नौ हजार नौ सौ, और गुणे कितना, चूंकि दो वस्तुएं हैं, काटेंगे तो ये कितना आ जाएगा? एक सौ गुणे दो, तो एक परसेंट की वैल्यू तो आपको ऐसे ही निकल गई, कितनी निकल गई? एक तरीका आपको सवाल लगाने का ये हो सकता है, लेकिन मैं इस तरीके की सलाह इसलिए दे रहा हूं क्योंकि यहां पर लाभ और हानि दोनों सेम थी तो कैलकुलेशन बहुत इजी हो गया, लेकिन यही लाभ और हानि अगर अलग-अलग दी गई होती कि दस प्रतिशत की हानि है, बीस प्रतिशत का लाभ है, बीस प्रतिशत की हानि है, दस प्रतिशत का लाभ है, तब ये वाला कैलकुलेशन थोड़ा सा लेंदी हो जाता। इस कैलकुलेशन से आप सवाल को तुरंत लगा सकते हो, ठीक है। बात करते हैं अगले सवाल की। अनुपम ने दो लाख के प्रारंभिक निवेश के साथ एक व्यापार शुरू किया, उसे चार प्रतिशत की हानि हुई। दूसरे वर्ष के दौरान दस प्रतिशत का लाभ हुआ, तीसरे वर्ष उसे पंद्रह प्रतिशत का लाभ हुआ। तीन वर्ष की पूरी अवधि में उसके शुद्ध लाभ की गणना।
ठीक है, अब शुद्ध लाभ की गणना अगर हमें करना है, क्योंकि मामला हमें किसमें दिया गया है, रुपए में दिया गया, और वहां भी रुपए में दिया। अगर ये प्रतिशत पूछा गया होता तो फिर हमारा तरीका क्या होता, तब हमारा तरीका ये होता कि 10 को और 4 को हम एक साथ ले लेते और फिर दूसरी बार हम 15 को ले लेते, हमारा सवाल लग गया होता A plus B minus A B upon hundred वाले फार्मूले से। लेकिन यहां पर मामला रुपए में दे करके रुपए का पूछा है, तो अब आप खुद ही देखिए, देखिए क्या बोल रहा है ये, 4% की क्या हो रही है हानि। 4% का मतलब मामला कितना है, 4% की वैल्यू कितनी होती है, एक बटे पच्चीस, मतलब पूरा मामला है 25 से कितने का, 24। ठीक है, दस प्रतिशत, दस प्रतिशत का मामला कितना, एक बटे दस, लाभ हो रहा है, मतलब ये पूरा मामला कितने का है, 10 से 11 का। फिर ये कितना है, 15%, और 15% की वैल्यू कितनी होती है, तीन बटे बीस, मतलब ये पूरा मामला कितने का है, 20 से, ये है पूरी स्थिति। अब देखिए आप इसको काट सकते हो, चार छंग चौबीस, देखिए ये सीपी है और ये एस, ठीक है, चार छंग चौबीस, चार पंचे बीस, ठीक है, दो तिहाई छह, दो पंचे, यहां देखिए पचम पच्चीस पंचे पच्चीस और पच्चीस हम कितना हो जाएगा, सबका गुणा कर लीजिए तो कितना हो जाएगा, छह सौ पच्चीस, छह सौ पच्चीस, ठीक है। यहां अगर आप गुणा करेंगे तो तेईस तिया उनहत्तर और उनहत्तर में ग्यारह का गुणा मतलब नौ, नौ छह पंद्रह, ठीक है, और छह और एक सात, कितना हो गया ये सात सौ। तो ये लाभ कितना दिख रहा है, नौ में से पांच चला गया चार, पांच में से दो चला गया तीन, सात में से छह या एक। अब यहां देखिए ये सीपी है, ये एसपी है, ये प्रॉफिट है। अब 625 की वैल्यू हमको दी गई है, 134 की वैल्यू हमसे पूछ रहा है, मतलब 625 की वैल्यू हमको कितनी दे दी गई है, 2 लाख रुपया, यही तो है। ठीक है, अगर मैं इसको काटूं तो किससे कटेगा ये, 625 सोलह कितना होता है, 10,000। देखिए फिर आपसे वैल्यू किसकी पूछी गई है, 134 की, कितना हो जाएगा। मैं सीधा सीधा ना काट करके आपको थोड़ा सा लेंदी किए दे रहा हूं मैं सवाल को, और लेंदी करने का कारण ये है कि कैलकुलेशन जब बिल्कुल डायरेक्ट कर दिया जाए तो शायद आप लोगों की समझ में ना आए। ठीक है, यहाँ देखिए 25 से अगर मैं काटूंगा 25 से तो 25 ही आएगा, और 25 अट्ठे कितना हो जाएगा, फिर ये मैं 25 से काटूंगा तो 25 चौके 100, तो 8 चौके 32, ये कितना हो जाएगा 320, 320 गुणे 134, 32 चौके तो 4 दूनी 8, चार तिहाई बारह, तीन दूनी छह, तीन त्रिकाई नौ, और ये 32 ही रहेगा, यही तो रहेगा। अब देखिए कितना हो गया ये, ये हो गया 8, 12 और 6 18, 1 9 1 10, 32 और 10 42, 1 0। ये आपके सवाल का जवाब है, दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर।
ठीक है, जब कभी भी इस तरीके का मामला आता है तो आप डील इसको ऐसे ही करिए, क्योंकि यहां पर आपको सीपी एसपी प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट, लॉस हो रहा है तो लॉस, वो आपके सामने। देखिए अगर मैं इसको डायरेक्ट भी काटना चाहता तो इसको मैं कैसे काट सकता था। 625 को जरूरत होती है 16 की, और 625 को अगर मैं 16 दे दूं तो कितने जीरो कट जाते हैं, चार जीरो। मैं यहां से ये चार जीरो उड़ा देता और यहां कर देता 16, 16 दूनी बत्तीस, तीन सौ बीस आ जाता, और इसी 320 का गुणा मैं किसमें मार देता, 134 में। मेरा सवाल तुरंत लग गया। ठीक है, बात करते हैं अगले सवाल की। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है भाई, रुपीज एक्स 10 पेन की कीमत है जिसकी कीमत बयालीस रुपए प्रति दर्जन है। प्रति दर्जन का मतलब ये 12 पेन की बात हो रही है। वाई घंटे 12.5 प्रति किलोमीटर की किलोमीटर पर 175 किलोमीटर में यात्रा करने वाला लगा समय है, तो, तो पूछा गया होगा या तो x square plus Y square, या तो पूछा गया होगा x square minus Y square, या तो पूछा गया होगा एक्स प्लस वाई। चेक कर लेते हैं, ठीक है, जिसमें उत्तर आ जाएगा वही हमारा उत्तर हो जाएगा। पहले तो हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है। अब देखिए 10 पेन की कीमत है और ये बयालीस रुपए प्रति दर्जन है, मतलब 12 पेन मिल रहे हैं बयालीस रुपए में, 10 पेनों की आपको कीमत निकालनी है, तो कितनी हो जाएगी भाई, बयालीस बटे बारह और गुणे कितना, ठीक है। इसको और अगर डिटेल में आपको लिखना है तो ऐसे भी लिख सकते हैं, 12 पेन कितने के हैं, बयालीस रुपए के, तो 10 पेन कितने के हो जाएंगे, 10 पेन हो जाएंगे बयालीस बटे बारह और गुणे कितना दस, छः दूनी बारह, छः सते बयालीस, दो पंचे दस, मतलब ये कितना हो जाएगा पैंतीस, और ये वैल्यू है, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पर क्या बोल रहा है, वाई घंटे 175 किलोमीटर लगने वाला समय है, तो समय बराबर होता कितना है भाई, समय बराबर होता है दूरी और बटे चाल। अब दूरी कितनी है 175, चाल कितनी दी गई है बारह दशमलव पाँच, दशमलव हटाएंगे दस आ जाएगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, पाँच दूनी दस, मतलब ये वैल्यू हो जाएगी चौदह और ये वैल्यू किसकी है, ठीक है। अब देख लेते हैं सवाल में पूछा क्या था, क्योंकि प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है थोड़ा सा, ठीक है। अब देखते हैं x square plus Y square पहले चेक करते हैं, मतलब 35 का स्क्वायर और प्लस 14 का स्क्वायर, 35 का स्क्वायर कितना होता है तीन चौके बारह, पचम पच्चीस, चौदह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ छियानवे, तो छः पाँच ग्यारह, नौ दो ग्यारह, एक बारह, बारह एक तेरह और एक चौदह, एक उत्तर तो है चौदह सौ इक्कीस दिया हुआ है। अगर x square plus Y square पूछा होता तो उत्तर ही आता। अगर मान लीजिए मेरे से x square minus Y square पूछेगा तो क्या करेंगे, फिर वही रहता है पैंतीस प्लस चौदह और पैंतीस माइनस चौदह, तो पाँच चार नौ तीन एक चार उनचास गुणे कितना हो जाएगा, पाँच में से चार गया एक, इक्कीस, नौ एक कम नौ, नौ दूनी अठारह, एक सौ नवासी, इक्कीस चौक चौरासी, चौरासी और आठ बानवे, बानवे और दस एक सौ दो, एक हजार उनतीस नहीं दिया गया, मतलब ये नहीं पूछा गया होगा। X प्लस वाई अगर पूछा गया होता तो पाँच चार नौ तीन एक चार उनचास आना चाहिए था, नहीं दिया गया है। X माइनस वाई पूछा गया होता तो कितना आना चाहिए था, इक्कीस, नहीं दिया गया है। मतलब आप ये मान लीजिए इसको और इसको नहीं दिया गया है, आपसे ये पूछा गया था और उत्तर हमारा हो जाएगा चौदह सौ इक्कीस दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर वन में। आप अपने सवाल में इसको सुधार कर लीजिएगा, सवाल में आपसे x square plus y square. बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे बोला दो संख्याएं दो अनुपात तीन के अनुपात में है, महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक क्रमशः इक्कीस और एक सौ छब्बीस है, इन दोनों संख्याओं में कितने का अंतर है। यहां मैंने आप लोगों को बताया था, देखिए बात को समझिएगा जरा सा, एलसीएम बराबर होता है एचसीएफ गुणे ए गुणे बी, और एचसीएफ तो एचसीएफ ही है, और ये जो रेशियो दिया गया अगर इनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है तो ये वैल्यू है ए की और ये वैल्यू बी की। अगर मान लीजिए इन दोनों में से मैं एचसीएफ को अलग कर दूं तो जो बचेगा वो क्या बचेगा, ए इंटू। यहां पर इस बात को समझने की आवश्यकता है कि एचसीएफ अगर मैं इसमें से बाहर कर दूं एलसीएम में से तो जो बचेगा वो क्या बचेगा, ए इंटू बी बचेगा। ठीक है, अब यहां देखिए सवाल में देखिए ये कितना है इक्कीस है, ये कितना है एक सौ छब्बीस है। अब अगर मैं इसका एचसीएफ निकालना चाहता हूं तो मेरा ध्यान सबसे छोटी संख्या पर रहेगा, और सबसे छोटी संख्या कौन सी है इक्कीस, और इक्कीस का भाग इसमें पूरा पूरा जा रहा है, जा रहा है। इसका मतलब यह है कि इसका जो एचसीएफ है, एचसीएफ कितना है इक्कीस है। अब अगर इक्कीस है तो इक्कीस गुणे छह, देख लीजिए दो तिहाई छह, दो तिहाई छह, ये एलसीएम है, एचसीएफ गुणे ए गुणे बी, और एचसीएफ, ये एचसीएफ तो है ही। ठीक है, अब यहां पर आप देखिए सवाल में आपसे पूछा गया दोनों संख्याओं का अंतर कितना है, तो संख्याओं का जो अंतर होता है वो होता है एचसीएफ गुणे ए माइनस, मतलब जो बड़ा है उसमें से छोटे वाले को घटा दीजिए, तो तीन दो एक, ये एक ही है, तीन माइनस दो मतलब उत्तर हो जाएगा इक्कीस गुणे एक बराबर इक्कीस। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका मैंने आप लोगों को ये बात बताई भी थी कि अगर छोटी संख्या एचसीएफ के बराबर है तो बड़ी संख्या एलसीएम के बराबर होती है। अगर मान लीजिए यहां से मेरे कुछ संख्याएं पूछी गई होती तो संख्याएं हो जाती हैं इक्कीस दूनी बयालीस, इक्कीस तिहाई तिरसठ। ठीक है, ये भी आपको मिल जाता क्योंकि दो, एक दो आ गया था, तीन आपको दिया ही हुआ था, एचसीएफ आपने निकाल ही लिया। इस सवाल का जवाब कितना हो जाएगा इक्कीस, दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर एक में। ठीक है, बात करते हैं आगे। ओह।
साथियों, इस पेपर के साथ ही, इस क्वेश्चन के साथ ही, सॉरी, इस क्वेश्चन के साथ ही आपका ये पेपर खत्म होता है। पेपर सरल कहा जाएगा, कारण यह है कि एक ही परसेंटेज के एक ही type A plus B by plus A B upon hundred से उसने तीन से चार सवाल पूछ लिए, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए। सवाल क्वेश्चन पेपर अपने ट्रैक पे ही चल रहा है। मेंसुरेशन में भी जो सवाल पूछा गया वो भी परसेंटेज से रिलेटेड था, ए प्लस बी वाले फॉर्मूले से, मतलब मेंसुरेशन का कोई भी सवाल इसमें नहीं पूछा गया। एक क्वेश्चन आया घन का, जो कि बहुत ही इजी कहा जाएगा। मतलब मैं इस पेपर को इजी लेवल पे रखूंगा और निश्चित तौर पर इस पेपर को जिन भी बच्चों ने दिया होगा ये उनके लिए निश्चित तौर पर एक बूस्टर डोज का काम करेगा। अभी हमारी जो ऑडियो की प्रॉब्लम थी वो भी रिजॉल्व हो गई है। अब आपको वीडियोस देखने में बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताएं। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।